भगौड़े खालिस्तान समर्थक और Waris Punjab De संगठन के प्रमुख अमृतपाल सिंह के सरेंडर करने की अटकलें तेज हो गई हैं। अमृतपाल 20 दिन से फरार हैं। पुलिस उसकी तलाश में लगातार छापेमारी कर रही है। इस बीच Akal Takht के जत्थेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने शुक्रवार यानी आज तलवंडी साबो के दमदमा साहिब में विशेष सभा बुलाई है। इस बैठक में पंजाब और पंजाबियत को समर्पित देश और विदेश से जत्थेदार, लानेदार, निहंग और सिख भाग लेंगे। इस मीटिंग को लेकर खुफिया एजेंसियों के साथ साथ पंजाब पुलिस की इंटेलिजेंस विंग अलर्ट मोड पर है। सूत्रों की माने तो अमृतपाल सिंह कहीं सरेंडर करने इस विशेष सभा तक में ना पहुंच जाए, इसके लिए पुलिस की सीआईडी विंग के अफसर सादी वर्दी में अलर्ट पर हैं। पुलिस को शक है कि दमदमा साहिब की विशेष सभा में अमृतपाल सरेंडर कर सकता है। इसको लेकर पंजाब पुलिस की इंटेलिजेंस विंग और अन्य ऑपरेशन टीमों की मीटिंग हुई है। पंजाब डीजीपी कार्यालय की ओर से राज्य के पुलिस कार्यालयों के प्रमुखों को भेजे गए एक जरूरी संदेश में सभी राजपत्रित, गैर राजपत्रित अधिकारियों और कर्मचारियों की छुट्टियां 14 अप्रैल 2023 तक रद्द करने को कहा गया है। इन सबके बीच फरारी के दौरान अमृतपाल ने सिख समुदाय के लोगों का समर्थन जुटाने के लिए अपना एक वीडियो जारी करते हुए उसने सरबत खालसा बुलाने की मांग की थी। उसकी इस मांग का Akal Takht, दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, दल खालसा और कई अन्य संगठनों ने समर्थन नहीं किया है। दरअसल अमृतपाल ने 29 मार्च को अपना पहला वीडियो जारी किया था। इसमें उसने भारत और विदेशों में सिख समुदाय के लोगों से अन्याय के खिलाफ लड़ने का आह्वान किया था। उसने बैसाखी पर सरबत खालसा के मौके पर दुनिया भर के सभी सिख संगठनों से इसमें भाग लेने की अपील की थी। इसके साथ ही उसने कहा, जत्थेदार को इस मामले में स्टैंड लेना चाहिए और सभी जत्थेदार और टकसाल को भी सरबत खालसा में भाग लेना चाहिए। भगौड़ा अमृतपाल ने कहा था, देश और विदेश में जो भी सिख लोग हैं, मैं उनसे अपील करता हूं कि वैशाखी पर जो सरबत खालसा का कार्यक्रम होना है उसमें हिस्सा लें। सरबत खालसा में दुनिया भर के सिख समुदाय के संगठनों को बुलाया जाता है। इसमें कुछ मसलों पर चर्चा होती है और फैसले लिए जाते हैं जिन्हें सभी मानते हैं। ऐसा माना जाता है कि सरबत खालसा बुलाने का अधिकार Akal Takht के पास है, क्योंकि वही सिखों के सर्वोच्च संस्था है। सबसे पहले सिखों के 10वें गुरु गुरु गोविंद सिंह ने 1708 में सरबत खालसा बुलाया था। इधर पंजाब पुलिस का दावा है कि अमृतपाल पंजाब में ही कहीं छुपा हुआ है। वो धर्म का सहारा लेकर लोगों का समर्थन जुटाने की कोशिश कर रहा है। पुलिस को शक है कि भावनाओं में बहकर कुछ डेरे उसकी मदद कर रहे हैं। पुलिस अमृतपाल को पकड़ने के लिए पंजाब के 300 डेरों की तलाशी ले रही है। वहीं अमृतपाल केस में पुलिस ने पिछले महीने 360 आरोपियों को हिरासत में लिया था, लेकिन Akal Takht ने 27 मार्च को पंजाब की Bhagwant Mann सरकार को चेतावनी देते हुए 24 घंटे में निर्दोष नौजवानों को छोड़ने की बात कह दी थी। इसके बाद पुलिस को 348 आरोपियों को छोड़ना पड़ गया था।